हेलो फ्रेंड्स, जैसे कि आप लोगों को पता है कि हर छात्रवृत्ति यानी कि पीएमएस जो स्कॉलरशिप है उसकी लास्ट डेट जा चुकी है और मुझे नहीं लगता है कि अब वो एक्सटेंड होने वाली है। अगर होनी होती तो वह कब की हो चुकी होगी। अब देखो पंद्रह तारीख की इसकी लास्ट डेट थी और अब हो गई है इक्कीस, यानी कि छः दिन हो गए हैं। अगर होना होता तो वह एक दो या तीन दिन में वो एक्सटेंड हो जाती है, लेकिन अब नहीं होगी। जिन्होंने भर लिया है बहुत अच्छी बात है, जिन्होंने नहीं भरा है वो भाई वो नेक्स्ट टाइम आप ट्राई कर लेना है। और जिन्होंने भरा है और कुछ गलतियां कर दी है फॉर्म में और आपको आ गया है ऑब्जेक्शन या फिर सेंड बैक की रिक्वेस्ट, तो कुछ स्टूडेंट को सेंड बैक आ रहे हैं और ऑब्जेक्शन के मैसेज आ रहे हैं। कुछ स्टूडेंटों को समझ में आ जाता है कि भाई किस वजह से कौन सी गलतियां कर दी थी हमने, जिस वजह से सेंड बैक और करेक्शंस के ऑब्जेक्शन का मैसेज आ रहा है। लेकिन भाई कुछ स्टूडेंटों को नहीं पता होता कि ये क्या भला है, इसका समझ में नहीं आता है, क्योंकि उनके मुताबिक यार ये तो नया है, कुछ हमें तो समझ में आ नहीं रहा है। तो भाई वो ऑब्जेक्शन किस वजह से आया है, किस लिए ये सैंडबैग आया है, नहीं समझ में आ रहा भाई, क्योंकि भाई ऐसी ऐसी लैंग्वेज का इस्तेमाल करते हैं डिपार्टमेंट वाले की समझ में आना थोड़ा सा मुश्किल है। मुझे भी नहीं आता कई बार। पिछली बार एक आधार सीडर डॉक्यूमेंट आया था, अब जिन्होंने आधार सीडर डॉक्यूमेंट के बारे में नहीं पता है वो आई बटन में आप देख लेना, डायरेक्ट स्विच करके देख लेना। अब सीधा सीधा बोल देते हैं कि भाई आधार और बैंक से लिंक कराना है तो बंदा समझ में आ जाता है, है ना। लेकिन ऐसे आधार सीडर डॉक्यूमेंट ऐसी लैंग्वेजेस का इस्तेमाल किया है जो कि भाई फर्स्ट टाइम जो सुनता है उनके तो उनको समझ में आ ही नहीं जाता, तो भाई वो यूट्यूब यूट्यूब की वीडियो देखना शुरू करते हैं। ऐसे ही मैं एक नई और चीज़ आप लोगों को बताने वाला हूँ जो कि सैंड बैक आ रहे हैं स्टूडेंट को, और ऐसे सैंड बैक आ रहा है जिनको वो समझ में नहीं आ रहा, क्योंकि ऐसी ही अटपटी लैंग्वेज का इस्तेमाल किया गया है। वो नया भी है और पुराना भी है। नया इसलिए आपको लग रहा है क्योंकि भाई फर्स्ट टाइम आप देख रहे हो। इनफैक्ट जब आप वो फॉर्म रजिस्ट्रेशन फॉर्म भर रहे होते हैं तब भी इन लैंग्वेज का इस्तेमाल नहीं हो रहा था, कहीं भी नहीं हो रहा था। तो कौन सा सैंडबैग ऐसा है जो कि बहुत सारे छात्रों छात्रों को, स्टूडेंटों को परेशान कर रहा है, वो है, मैं आपको बता देता हूँ। उसका नाम है जो कि बहुत स्टूडेंट को थोड़ा कंफ्यूज कर रहे हैं, तो पी आर एन नंबर. अब ये क्या भला है भाई यार, पी आर एन नंबर ये तो भाई कहीं भी नहीं था। जब हम रजिस्ट्रेशन फॉर्म भर रहे थे तब भी कहीं नज़र नहीं आ रहा था ये तो, क्योंकि भाई हमने यूनिवर्सिटी नंबर सुना था, रजिस्ट्रेशन नंबर सुना था, हर तरह के फ़ोन नंबर सुना था। यार ये पी आर एन नंबर कौन सा आ गया, आप समझ रहे होंगे। तो भाई सैंड बैक आ रहा है उसको, लेकिन ये समझ में नहीं आ रहा। चलो गलतियां तो ठीक कर ले बंदा, लोग कम से कम प्रॉब्लम तो समझ में आई। अब ये आ गया, ये, ये कुछ लोगों को, जिन जिन लोगों को ये पी, पी आर एन का सेंड बैक आ रहा है, भाई ध्यान से सुन लो, ये आपके लिए फायदेमंद है। तो पी आर एन नंबर क्या है, ये क्या भला है, ये तो हमने जब हम फॉर्म भर रहे थे तब भी नहीं आ रहा था। तो इसकी फुल फॉर्म है परमानेंट रजिस्ट्रेशन नंबर। अब समझ में आ गया, परमानेंट रजिस्ट्रेशन नंबर। अब ये क्या भाई, अगर किसी जिस जिसको ये आ रहे हैं तो उसको क्या करना पड़ेगा, सीधी सी बात है। अब मैं आपको बता दूं कि आपने यूनिवर्सिटी नंबर सुना है, हाँ वो तो है फॉर्म के अंदर यूनिवर्सिटी नंबर, ये वही चीज है भाई। तो जिन्होंने यूनिवर्सिटी नंबर में कुछ गलतियां कर रखी है, मिस्टेक कर रखी है, तो नोडल की तरफ से, एचओडी की तरफ से वो सैंडबैग की रिक्वेस्ट दे रहे हैं कि भाई जल्दी से जल्दी आप अपने जो गलतियां की है उसको ठीक कर लीजिएगा। ये ये सैंडबैग है। अब यूनिवर्सिटी नंबर कहां से आएगा, यूनिवर्सिटी नंबर कहां से आएगा, आपके दिमाग में यही है। आपने ये जो रजिस्ट्रेशन नंबर है वही आपने यूनिवर्सिटी नंबर डालना है। क्या से सुना, रजिस्ट्रेशन नंबर ही आपका यूनिवर्सिटी नंबर है। अब रजिस्ट्रेशन नंबर कहां से आएगा, आपके दिमाग में ये है। तो फर्स्ट सेमेस्टर में आपने एग्जाम दिए थे, जब आपके पास एडमिट कार्ड आया था उसमें रोल नंबर भी होगा, साथ में आपके पास वहां पर देख लेना राइट या लेफ्ट साइड में होगा, रजिस्ट्रेशन नंबर आएगा, बस वही का वही की बिल्कुल सेम वही नंबर आपने यूनिवर्सिटी नंबर में डाला, आपकी प्रॉब्लम सोल्व हो जाएगी। जिनको पी आर एन नंबर का जो सेंड बैक आया है वो ध्यान से सुनना, जिनको पी आर एन का सेंड बैक आया है एचओडी या फिर नोडल की तरफ से, उनको ये करना है कि उन्होंने रजिस्ट्रेशन नंबर डालना है, जो कि आपने गलतियां की थी यूनिवर्सिटी नंबर डालते वक्त, कोई आपने गलतियां की थी।
तब जाके ये सैंड बैक आया है आपको पी आर एन नंबर का। तो आया हूँ, I hope आपको सब कुछ क्लियर आ गया होगा। बड़ी इजीली आपको मैं समझा रहा हूँ, बिल्कुल ना कंफ्यूज करते हुए आपको एक एक सुलझा हुआ करता है। भाई मैं कह रहा हूँ कि गलतियाँ स्टूडेंट तो करते ही हैं फॉर्म भरते वक्त, लेकिन उससे भी ज़्यादा गलतियाँ तो करते हैं डिपार्टमेंट वाले। कौन से डिपार्टमेंट वाले? डिपार्टमेंट वाले जो कि आपके कॉलेज के अधिकारी हैं, वो कॉलेज वाले, इंस्टीट्यूट वाले, क्योंकि वो भाई बिना चेक किए, बिना वेरीफाई किए आपके फॉर्म को अप्रूव करते हैं। भाई अप्रूव तो वो कर देते हैं, लेकिन प्रॉब्लम सबसे ज़्यादा आप लोगों को ही हो रही है, क्योंकि जब नोडल की तरफ से जाएगा आपका फॉर्म वेरीफाई होने के लिए, वेरीफाई होने के लिए फिर वो सेंड बैक के लिए भेज देंगे। अगर वो पहले से ही कॉलेज वाले आपका वेरीफाई करके कुछ गलतियां गलतियां हैं वो ऑब्जेक्शन डाल के ठीक करके अप्रूव कर देते तो आगे आ, आपको परेशानियां नहीं होती। एक्चुअली मैं स्टूडेंट को क्या प्रॉब्लम आ रही है, तो जिनको ये सैंड बैक की प्रॉब्लम आ रही है, मतलब जो आ रही है स्टेटस आ रहा है, जब आप चेक करते हो तो सैंड बैक आ रहा है, तो उनको ये प्रॉब्लम आती है कि तब आप जाते हो अपने कॉलेज वालों के पास, पूछते हो सर ये क्या है। अब वो सर बोलते हैं कि यूनिवर्सिटी करेगी, ठीक करेगी, ये सारे सारा झमेला वही हैंडल करेगी। अब आप यूनिवर्सिटी में जाते हो तो यूनिवर्सिटी वाले बोलते हैं कि भाई कॉलेज वाले करेंगे। तो यार स्टूडेंट परेशान है, बीच में फंसे हुए हैं यार, उधर जाए या उधर जाए। तो जहाँ तक मेरी जो कॉमन सेंस बोलती है, जहाँ तक मेरा माइंड कहता है कि आप कॉलेज वालों के पास ही जाए, अगर नहीं कर रहे हैं उनको बोलो कि सर ये आपका काम है। नोडल अधिकारी ना अप्रूव तब करेगा जब आप पीछे से ठीक करोगे। भाई <laughs> भाई बोल रहा हूं, <laughs> ये तो आप लोगों को बोल रहा हूं भाई। तो जिन जिन को ये सैंडबैग की प्रॉब्लम आ रही है, जैसे कि ये पी आर एन नंबर की सैंडबैग की आ रही है या फिर कोई दूसरी भी सैंडबैग की प्रॉब्लम आ रही है, कुछ को तो समझ में आ रहा है कि भाई क्या प्रॉब्लम थी हमारे फॉर्म में जो सैंडबैग आया है, कुछ को नहीं है समझ रहा है, नहीं आ रहा है। तो आप जाओ, वहीं जाओ जहाँ से आपका फॉर्म अप्रूव किया था कॉलेज और या इंस्टीट्यूट वालों ने, क्योंकि सारे वही सबसे गलत, वहाँ गलतियाँ वहीं से आ रही है। उन्होंने बिना देख के फॉर्म को अप्रूव कर दिया है। तब जब नो, नोडल की तरफ आया आपका फॉर्म तो उन्होंने सैंडबैग भेज दिया, क्योंकि उनमें गलतियां नजर आ रही थी तो इसलिए सैंडबैग भेज दिया।
तो जिनके सैंडबैग की प्रॉब्लम आ रही है तो आप वहाँ पे जाओ अपने कॉलेज वालों के पास, वहीं से जहाँ से आप गए थे, वहाँ हार्ड कॉपी लेके गए थे अप्रूव कराने के लिए। तो उन्होंने बिना देखे ही आपके फॉर्म को अप्रूव कर दिया, सबसे बड़ी गलतियाँ कर दी है, क्योंकि भाई जल्दबाजी में कर देते हैं, लेकिन कम से कम चेक तो करना चाहिए था यार। डिपार्टमेंट वालों को देखना चाहिए कि फॉर्म में क्या गलतियाँ हैं। अगर गलतियाँ हैं तो ऑब्जेक्शन का मैसेज भेजो आप, ताकि स्टूडेंट वो ठीक कर ले, अपडेट कर ले अपने। हाँ तो मैं ये बता रहा हूँ आप लोगों को एक और ज़रूरी बात है, ध्यान से सुन ला, कि जब जिन्होंने जिनके पास ये सैंडबैग का, का ये स्टेटस आ रहा है, दिख रहा है, सैंडबैग का आ रहा है, तो ध्यान से सुनना। तो उनको ये भी, जब आप कॉलेज वालों के पास जाओ तो जो ये एस सी के स्कॉलरशिप हैंडल करते हैं उनके पास जाना है, सर जी आप ऑब्जेक्शन का मैसेज, मतलब ऑब्जेक्शन करेक्शन के लिए ऑब्जेक्शन का डाल दो, करेक्शन के लिए रिक्वेस्ट डाल दो आप, ताकि हम अपने फॉर्म को सही से उसको अपडेट कर लें। सुनो मेरी बात, आपके पास एक प्रॉपर मैसेज आएगा, जब आपके पास मैसेज आएगा तो तो ही आपने किसी साइबर कैफे में या कंप्यूटर वालों के पास जाना है अपनी गलतियां ठीक कराने का। आप गलतियां तो ठीक कर रहोगे, तो सुनिए मेरी बात, कहने जब जब भी आप करेक्शन के लिए जा रहे हो ना, तो जितने भी डॉक्यूमेंट आपके लगने थे, आपका कास्ट सर्टिफिकेट हो गया या फिर डोमिसाइल हो गया, जितने भी तमाम डॉक्यूमेंट अपलोड करे थे आपने फर्स्ट टाइम रजिस्ट्रेशन करते वक्त, तो वो दोबारा से फिर से लगेंगे। कंफ्यूज मत हो, मैं आपको बता रहा हूँ। ये तब जाना है आपके पास, साइबर कैफे के पास तब जाना है जब आपके पास प्रॉपर एक मैसेज आ जाए आपके रजिस्टर्ड फोन नंबर पे, एक मैसेज आएगा आपको ऑब्जेक्शन का, तभी आपको वहां जाना साइबर कैफे में, जहां ने जहां आपने फर्स्ट टाइम जहां पे करवाया था, रजिस्ट्रेशन करवाया था, फॉर्म के लिए अप्लाई किया था, वहीं चले जाना दोबारा से। वो पैसे भी थोड़े से नहीं लेगा, कहेंगे भाई तेरी ये गलती है, उसको बोल देना, फिर पैसे भी नहीं लेगा। तो वो क्या करेगा, उसको कह दे, अगर वो कुछ कर रहा हो कि वही गलतियां ठीक कर रहा है, जैसे कि मान ले कि कोई रजिस्ट्रेशन नंबर में ऑब्जेक्शन आ रहा है, अब वही रजिस्ट्रेशन नंबर ठीक करके कर रहा है, गलत कर रहा हूँ, उसको बोलो, वो या तो वो समझ जाएगा क्या क्या पंगा है इसका। तो जैसे ही आप करेक्शन के आप लिए ऑब्जेक्शन का मैसेज आता है ना, तो सारे के सारे जो डॉक्यूमेंट आपने अटैच किए थे वो सारे के सारे खाली हो चुके होते हैं, नो फाइल शो होगी, नो फाइल शो होगी। जैसे ही आपके पास ऑब्जेक्शन का मैसेज आएगा तो जब आप करेक्शन के लिए, ठीक है, अपडेट कराने के लिए किसी साइबर कैफे में जाओगे तो वो डॉक्यूमेंट की सारी की सारी फाइलें खाली हो चुकी होगी। मीन्स आपका फोटो, आपका साइन जो आपने अपलोड कराए थे वो भी खाली, आपका जो कास्ट सर्टिफिकेट था जो आपने लगवाया था वो भी खाली हो चुका होगा, सारी फाइलें खाली हो चुकी होगी। इसलिए मैं कह रहा हूं, जब आपके पास मैसेज आ जाए ऑब्जेक्शन का, तो आप साइबर कैफे में जाओगे, अपडेट कराओगे तो सारे के सारे डॉक्यूमेंट लेके ही जाने, क्योंकि सारे के सारे दोबारा से अपलोड होंगे वो। आपका आधार सीडर डॉक्यूमेंट लगा लो या फिर आपकी जो पासबुक है बैंक की, वो सारे के सारे अपलोड होने दोबारा से। एक किस्म का यही होगा कि आपने दोबारा से फॉर्म भर दिया हो। ये तब होगा, तब जाना आपने जब आपके पास ऑब्जेक्ट ऑब्जेक्शन का मैसेज आ जाए। सैंडबैग नहीं, सैंडबैग भी आ रहा हो तो ठीक है, लेकिन साथ में एक मैसेज भी आना चाहिए आपके पास ऑब्जेक्शन का। ऑब्जेक्शन का मैसेज आएगा तभी साइबर कैफे में जाना है आपने, क्योंकि जब तक आपके पास ऑब्जेक्शन का मैसेज नहीं आएगा तो वो नहीं खुल के आएगा, अपडेट का ऑप्शन नहीं आएगा, आप, आप गलतियां ठीक नहीं कर सकते। तो I hope आपको समझ में आएगा, सारी की सारी डिटेलें बता रहा हूँ। भाई साहब लंबी वीडियो तब इसलिए बनती है क्योंकि भाई डीपली समझाना पड़ता है मेरे भाई, एक एक चीज आपको बतानी पड़ती है, तब जाके ऑटोमेटिक भाई लंबी वीडियो बनती है। भाई छोटी सी वीडियो बना दूंगा तो आपको समझ में नहीं आएगा, कहेगा यार इंफॉर्मेशन सही से दी नहीं है। तो ये थी वीडियो भाई, लास्ट डेट जा चुकी है, अब एक्सटेंड होने का सवाल पैदा होता नहीं है। तो भाई जिन्होंने भर लिया तो अच्छी बात है, और जिन्होंने गलतियां की है तो जो जो मैंने समझाया है आपको वो ही करना कि आपको जब सैंड बैक आ रहा है, कोई भी सैंड बैक आ रहा है, सबसे पहले आप अपने कॉलेज वालों के पास जाए, उनको बोलो कि सर करेक्शन के लिए आप रिक्वेस्ट डाल दो ताकि हम हमारी जो गलतियां हैं उसको ठीक कर सकें। सबसे ज़्यादा गलतियां कर रहे हैं स्टूडेंट रजिस्ट्रेशन नंबर मैरिज। तो एक बार मैं फिर से बता दूं आपको, बा एक बार से फिर से रिमाइंड करा देता हूं कि जिनके पास ये सैंडबैग का जो आया है स्टेटस में, आपने देख भी लिया होगा कि सैंडबैग का करेक्शन सैंडबैग के पी आर एन नंबर, ध्यान से सुनना, P R N number, university number, registration number, ये भाई एक ही है, एक ही है, घबराना मत, कंफ्यूज मत हो। पी आर एन नंबर का मतलब है परमानेंट रजिस्ट्रेशन नंबर।
तो फॉर्म में आपको नजर आएगा यूनिवर्सिटी नंबर। तो यूनिवर्सिटी नंबर में देखो, ये वीडियो तो भाई सालों साल चलेगी, हर बार, ये तो है नहीं एक्सपायर हो जाएगी, तो जो भी देख के आएगा भाई उनके लिए बेनिफिट है। तो जब भी आप जब भी कभी भी भर रहे हो, अगले साल या पिछले साल कभी भी भर रहे हो, तो ध्यान से सुनना। अगर आपके पास पी आर एन का सेंड बैक आ रहा है तो घबराना नहीं है, आपको रजिस्ट्रेशन नंबर डालना है, अपडेट कराना आपने, वही दोबारा से चेक करना कि रजिस्ट्रेशन नंबर कहाँ से मिलेगा। रजिस्ट्रेशन नंबर मिलेगा आपके एडमिट कार्ड पे, जो फर्स्ट सेमेस्टर के आपने एग्जाम दिए थे, रोल नंबर था आपके पास एडमिट कार्ड में, तो वहां पर रजिस्ट्रेशन नंबर भी होगा, ध्यान से देख लेना। तो कंफ्यूज मत हो, कोई भी अगर सवाल है तो कमेंट करके पूछ लेना। आपका भाई मैं चौबीस घंटे अवेलेबल हूँ, आपके रिप्लाई जरूर दूंगा, क्योंकि भाई तो ध्यान से सुनना, पी आर एन नंबर और यूनिवर्सिटी नंबर और रजिस्ट्रेशन नंबर, भाई ये एक ही है, एक ही है। तो जब आप रजिस्ट्रेशन फॉर्म भर रहे थे तब यूनिवर्सिटी का जिक्र हो रहा था, यूनिवर्सिटी नंबर का जिक्र हो रहा था, वहां पर आपने लिखना है रजिस्ट्रेशन नंबर, और रजिस्ट्रेशन मिलेगा आपको फर्स्ट सेमेस्टर में। जो आपने एडमिट कार्ड रोल नंबर था उसके साथ में आप देख लेना, पास में राइट होगा या लेफ्ट होगा, जो भी है। तो फिलहाल यही थी video. Do do man don't trouble your mother your father. भाई मैंने आपको बताना ज़रूरी समझा था क्योंकि आ, मैं नाम नहीं लूंगा उसका। टेक केयर, बाय बाय, मौज करो, खुश करो।